हलो दोस्तो नमस्कार एक कि समकिछी चैनल में मैं आप सभी लोग का दिल से बहूत-बहुत स्वागत करतायों दोस्तो इस tube में हम लोग रुपे में आ जाता है तो बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट कहाता सर वीडियो प्लीज बना दो बना दो क्योंकि कलेक्टिवली अगर मैं एड़ एड़ करते जाओ कमेंट्स को तो लगवग दोसो से धाइसो कमेंट्स इसके उपर ही आये थे सो बुरा मत मानना दोस्तो इन लोगों को भी इंकरेज करना इंपोर्टन्ट होता है क्योंकि मैंने भी सबसे वहली शुरुआत की थी वो पेनी स्टॉक से की थी और शायद से आप लोगों ने भी की होगी जरू मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना तो इसमें कोई शरम की बात नहीं है पेनी स्टॉक अगर आप लोग खरीदते हो बट इसमें एक सबसे बड़ी गलती होती है कि वो बड़ा अमाउंट लगाना मतलब स्टॉक मार्केट के बारे में जीरो नॉलेज कुछ भी पता नहीं है और उसके बाद वहाँ पे 10,000, 20,000, 50,000, 1,000, 2,000,000 बहुत सारे लोग आप लोग आप लोग का ऐसे वीडियो। बता देंगे वाहयात वीडियो होते वो बता देते कि ऐसे कर लो फिर बहुत कमा होगे तो बताना चाहतो ऐसे बात नहीं है penny stock बहुत कुछ हम लोगों को देते हैं और सबसे बड़ी बात होते हैं कि knowledge देते हैं experience देते हैं और वो सस्ता experience मिल जाता है तो यही बात हम लोगों को यहापे करनी है और 3 penny stock यहापे मैं आप लोगों को बताऊंगा जहापे कुछ logic है मैं हमेशा बताता हूँ अगर आप गलत भी गयन है तो कोई फरक नहीं पड़ता है सीखने को कुछ ना कुछ experience होना चाहिए logic होना चाहिए उसके बाद अगर आप गलत जाते हैं तो चल जाएगा तो ऐसे 3 penny stock में आपको यहापे बता दूँगा जहाँ पर अगर आप चाहते हो तो 500 रुपिया भी लगा के देख लेना मतलब अगर डूब गय तो कोई बात नहीं बट बेवकुफी के तरह 50,000 लगा मत देना पाच लग मत लगा देना जो की वाकई में लोग ऐसा करते हैं तो यह 3 penny stock के पीछे कुछ ना कुछ हुआ जाए वो मैं आपको बताऊंगा उसके बाद आप चाहो तो वापे 100 रुपिया लगा देना 200 रुपिया 500 रुपिया उससे ज़्यादा मैं आप लोगों को अलाउड नहीं करूँगा लेटिस्ट चार वीडियो से आप लोग देख सकते हैं जो अभी का वीडियो है उसको देख लेना stock market क्या crash हो सकते है सबसे बड़ा खत्रा क्या है यह आपको पता होना है चाहिए इससे related वीडियो है नीचे description box में चार वीडियो का लिंक आप लोग को मिल जाएगा जरू उसको आप चेकाउट कर सकते हो उसी के साथ साथ मेरा और एक चैनल है stock market का classes आप चाहो तो उसको भी देख सकते हो बाइकाट चानल से related वीडियो अपलोड हो चुका है उसको भी जरू सपोर्ट कर रहे ना उस चैनल में जाके जरू उसको भी फॉलोड कर सकते हो पिछली दोस्तों हम लोग आ चुके हमारे नॉर्मल वीडियो के उपर जैसे मैंने का कि तीन penny stock दिखाने वाला हूँ सबसे पहले आप सभी लोग पता है terms and condition मैं हमेशा penny stock की बात करता हूँ term and condition, hashtag बोल सकते हो star mark बोल सकते हो इनको आप लोगों ने apply करना है सबसे पहली बात प्लीज यहाँ पर हाथ जोड के बिंती करता हूँ ज्यादा पैसा मत लगा लेना या आप लोगों को सीखने के लिए ये चीजे में कर रहा हूँ ये सारी चीजे बता रहा हूँ तो सबसे पहला कौन सा penny stock है जो कि आप लोगों को पता है मैं हमेशा अच्छे stock की बात करता हूँ Trident अभी worst में best penny stock कैसा होता है पता है आपकी किस्मत कैसी है उसके उपर depend करता है किस्मत चलेगी यानि उसके उपर depend करता है तो Trident limited है एक ऐसा penny stock है जो कि 6 रुपे के आसपास 7 रुपे के आसपास देखने को मिल रहा है और ये comparatively बाकी penny stock से हटके है हटके मतलब दो चीज सबसे बढ़िया जो उसमें मुझे देखने को मिल जाती है maximum chart pattern अगर आप लोग देखोगे तो हरे निशान में देखने को मिल रहा है uptrend में देखने को मिल रहा है जो कि किसी penny stock में आप लोग को देखने को नहीं मिलेगा सारे penny stock कभी तो रहेंगे 100 रुपे के 200 रुपे के और वो नीचे नीचे आ चुके होगे मतलब left to right जो chart pattern रहता है हम लोग को down देखने को मिलता है बट ये एक ऐसा penny stock है जो कि हम लोग को left to right uptrend में देखने को मिलता है हरे निशान में देखने को मिलता है comparatively बात की तो तो ये penny stock है जिसके उपर आप चाहो तो नजर रख सकते हो अगर amount लगा नहीं तो 100, 200, 500 उससे ज़्यादा मत लगा देना कि कल आप लोग बरबादी हो जाओ तो ये बात आप लोगों ने सबसे पहली note करनी चाहिए second अगर मैं बात करूँ इस penny stock की सबसे खासियत वाली बात है कि ये penny stock होने की बाउजू dividend देता है येस दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे ताज्यूप हो जाएगा कि ये company corporate action में देख सकते हो कि ये dividend देती है 2019 की अगर मैं बात करूँ तो एक company ने लगबख 4-5 बार dividend दिया था कि आप बिलिव कर सकते हैं एक penny stock ने 4-5 बार dividend दिया था और अगर देखा जाए तो ये penny stock थाई नहीं इसका split हो गया था आप लोग देख सकते हैं इसका face value 10 था जो एक में कर दिया और ये इसलिए किया गया क्योंति volume बढ़ सके तो ये split के बाद आप लोग देख सकते जो कि अभी company ने deliberately उसका face value कम कर दिया management ने कम कर दिया जिसके बदलत आप लोग को ये stock यहाँ पे देखने को मिल रहा है तो इसलिए मैं हमेशा आप लोग को बताता हूँ कि अगर आपको जाना ही है कि penny stock के लिए उसमें कोई शरम की बात नहीं आप लोग ने ने हो market में बट यहाँ पे आप लोगों ने क्या करना चाहिए एक logic के साथ चलना चाहिए और ये logic मैंने आप लोग के सामने यहाँ पे बता दिया है अब चाहो तो इसको follow कर सकते हो unfollow कर सकते हो बट यहाँ पे मैं जरू कहूंगा कि पेनी स्टॉक में अगर निवेश करना है बहुत सारे लोग यह भी पूछते सर क्या आप पेसा लगाते हो 110% लगाते हो लगाने के लिए क्या जाते है बहुत सारे पेनी स्टॉक मैंने भी खरी देते है बट फरक क्या है छोटा amount लगाते हो कल अगर वो पेसा मतलब बोलते हैं वो पेनी स्टॉक को सीधा सीधा कट कर दो मुझे कोई रद्धी बर भी फरक नहीं पड़ेगा इतना मैं बता तो और इसको मैं रद्धी स्टॉक क्यों बता तो बोलता हो इसकी भी मैं कहानी बताऊँगा क्योंकि जब मेरे स्टॉक मार्केट स्टार्ड भी किया था मैं भी खुद पेनी स्टॉक में लगाता था आज भी अगर मैं देखता हूँ जो हमारे घर में रद्धी आती ना रद्धी पेपर जो हो रहते हैं वो बेचने के बाद जो पैसा आता था था ना वो में पेनी स्टॉक में लगाता था मतलब वो डूब गये तो भी फरक नहीं क्योंकि वो ऐसे गार्बिच का पैसा रहता है उसी टाइप का तो इसलिए मैं उसको रद्धी के बोलते हैं ना भाव के उपर लगाता था उसलिए मैं उसको वैसे ट्रिट करता हूँ तो याद रखना दोस्तो कि कम पैसा लगाना मैं खुद कोशिश करते रहता हूँ और ऐसा एक बार हो भी गया है कि प्राइम सिक्यूरिटी करके स्टॉक तक चार रुपे के आसपस मैंने खरीदा था वह बाद में गया 40-50-60 के यापे और सारा पैसा रिकवर तो यह मोटिवेशन यह मत लेना कि अभी हम लोग भी पैसा लगा देंगे फर्स जाओगे तो ट्राइडेंट लिमिटेड यह सबसे पहला स्टॉक है जो कि मैंने आप लोगों को यहापे दिखा दिये और सबसे दो पैरामिटर बढ़िया वाली मैंने बता दिये भूलना मत चार पैटन और यह डिविडेंट तो एटलिस देता ही देता है तो सेकेंड अगर हम लोग बात करें तो उर्जा ग्लोबल लिमिटेड येस वापस में कह रहा हूं कि यह मत सोच लेना कि यह हजार हो जाएगा 2000 ऐसा कुछ भी नहीं है बट कमपेरिटिवली अगर हम लोग देखे तो यह स्टॉक आप लोग यहापे देख सकते हैं चार पैटन के हिसाब से अभी तक ह 10 साल भी लग सके तो इसलिए पैनी स्टॉक कि किसमत के सारे चलता है कभी कभी किसमत बहुत जबरदस होती है हो जाते है पैसे बन जाते बट आप लोगोंने पैसा कितना लगाने बहुत ही कम 100-200-500 में सिखाने के लिए बता रहो तो इसलिए बताना चाता हूं यह देख सकत होते हैं और एक साल के बाद उनको पता चल जाता है कुछ भी उनका पैसा बड़ा नहीं इंफेक्ट वो नीचे जा रहा है और वो वाद में क्या एक्जेट भी नहीं कर सकते हैं क्योंकि बहुत बड़ा लॉस उनको जहलना पड़ता है तो इसलिए मैंने टर्मस और कंडिश इनको एक बार कॉंट्रेक्ट मिल चुका था तो कंपणी है चोटी बट जो आगे वाली जो इनोवेशन से क्योंकि सोलार को बहुत ज़्यादा बड़ावा दिया जा रहा है अदानी ग्रीन में हम लोगों ने देखा था उसी के टाइप में अगर हम लोग और आगे आपे द बाते भी है तो यह चीज़ भी आप लोगों ने जरू नोट डाउं कर लेनी चाहिए तो कंपणी के बारे में आप लोग आप देख सकते हैं 3.85 पे हैं हाईस्ट भी अगर आप इसका देखेंगे 52 है तो 4.85 ही देखाई दे रहा है लो देखोगे तो 90 पेसे के आपे देखन आजाती है थर्ड कंपणी है वोड़ाफोन आइडिया यह सबसे पॉपिलर अभी चल रहा है पेनी स्टॉक से रिलेटेड क्योंकि आप लोगों को बताना चाता हूं इसकी किस्मत ऐसी है कि सरकार भी आपे फर्स चुकी है इस कंपणी को अगर बंद किया जाए तो कंपणी यह आपे बच जाएगी उनकी ही मोनोपॉली चलेगी तो इसलिए यह कंपणी का जिंदा रहना एक्चुली देखा जाए तो मार्केट में बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है इसलिए यह कंपणी अगर दो से तीन सार साल भी अगर चल जाती है तो इसमें हम लोग सबसे चार्मिंग पेनी स्टॉक है मतलब खबरों में रहने वाला पेनी स्टॉक है जिसको हम लोग यहापे देख सकते हैं कभी भी कोई अच्छी न्यूज इस स्टॉक में जान ला सकती है और यह स्टॉक को वापस नीचे भी लुड़का सकती है कंपनी फंडामेंटली आपके सामने कि यहापे दस हजार पचास हजार ऐसे ब्योकुफी वाले बाते मत करना बहुत बड़ा डैमेज हो जाएगा अगर लगाना है तो सो रुपिया दो सो रुपिया या फिर पात सो रुपिया भी मैक्स टू मैक्स में अलाउड करूंगा तो फिर आप लोग को टीन स्टॉक मेरे आपको बता दिये है अगर मैं टीन स्टॉक को अगर रैंक कर दू तो सबसे पहले मैं रैंक देना चाहूंगा ट्राइडेंट को क्योंकि वह कंपनी एक्चल में पेनी स्टॉक नहीं था प्लस दो एडवांटेज बता दिये चार्ड भी अच्छा है डिव जा ग्लोबल सो ऐसे रैंक में यहाँ पे आप लोगों को दे चुका हूं वापस बताना चाहतो ज्यादा अमाउंट मत लगा लेना जितना पैसा आपको डूब भी गया 20 साल के बाद अगर यह कंपनी आज जहां पे वही पे रही तो आपको फरक नहीं पढ़ना चाहे इतना ही पैसा आप लोगों ने लगा लेना चाहे इतना मैं आप लोगों को बार बार बता के यहाँ पे अल्मोस्ट वान कर चुका हूँ आपकी रिक्वेस्ट भी मैंने फुल्फिल कर दी और आपके लिए लोजिकल पेनी स्टॉक भी आपके बता दिए सो अगर आपको वीडियो अब यह तो कुछ लॉजिक के साथ तो गिरो तो यह मैंने बात आप लोगों को बता दिए सो देट से टेंक्यू पेरी मास दोस्तों वी बिल भी मिटिंग अला नेक्स टुडियो तब तक के लिए बाई बाई